I welcome you all my dear students to my channel Ingenious Study. आज हम बहुत ही एक प्यारी सी स्टोरी लेकर के आए हैं। स्टोरी का नाम है ऑनेस्टी। एच साइलेंट होता है, ऑनेस्टी मतलब मतलब क्या होता है? ईमानदारी, ठीक है, ऑनेस्टी ईमानदारी। सारी चीज़ें सीखने वाले हैं। रीड कैसे करना है वो हम देखेंगे, ट्रांसलेशन भी आपको बताऊंगा, काफ़ी सारे हार्ड वर्ड्स आप सीखने वाले हैं, Grammar और स्ट्रक्चर भी कि किस कौन सा स्ट्रक्चर है, कैसे है, उस पर बेस्ड आप अलग-अलग सेंटेंस बना सकते हैं। सारी चीज़ें इस वीडियो में हमें सीखने को मिलेगी, ठीक है। तो इंग्लिश टू Hindi ट्रांसलेशन, अंग्रेजी से Hindi में अनुवाद की ये बेस्ट वीडियो होने वाली। तो यहाँ से स्टार्ट करते हैं। स्टोरी का नाम है a pound of butter. Honesty ईमानदारी पर बेस्ड है। अ पाउंड का मतलब क्या होता है? एक पाउंड। पाउंड एक यूनिट होती है वेट को मेजर करने के लिए, जैसे ग्राम होता है, किलोग्राम होता है, वैसे ही पाउंड भी होता है। और एक पाउंड लगभग आधा किलो के बराबर होता है, हाफ के जी के बराबर। तो एक पाउंड ऑफ मतलब का किस चीज़ का एक पाउंड? बटर यानी मक्खन का, है ना। इसको बोलेंगे एक पाउंड मक्खन की ये कहानी है, ठीक है। देख लेते हैं क्या कुछ है। देयर वॉज अ फार्मर, एक किसान था। देयर वॉज अ फार्मर, एक किसान था। हु सोल्ड, जिसने बेचा। क्या बेचा? Sell, S E double L, sell यानी होता है बेचना, उसी की पास्ट फॉर्म है सोल्ड। उसने बेचा, क्या बेचा? अ पाउंड, एक पाउंड बेचा। ऑफ मतलब का किस चीज का एक पाउंड? बटर यानी मक्खन का एक पाउंड, यानी कि एक पाउंड मक्खन उसने बेचा। किसको बेचा? देखो टू लगा के लिखा है, टू अ बेकर, एक बेकर को बेचा। बेकर यानी बेकरी वाला, जो मिल्क प्रोडक्ट को सेल करता है, दूध से बनी सामग्री जैसे दूध, दही, मक्खन, पनीर, इस टाइप की सारी चीजें। तो एक बेकर को, बेकरी वाले को बेचा किसान ने। क्या बेचा? एक पाउंड मक्खन बेचा, बटर बेचा। वन डे, एक दिन क्या हुआ, द बेकर, उस बेकर ने डिसाइडेड यानी होता है तय किया। वो जो बेकर था, जो किसान के यहाँ से मक्खन खरीद के लाया करता था, उस बेकर ने क्या किया? द बेकर क्यों लिखा हुआ है? क्योंकि हमें इस बेकर का जिक्र कर चुके हैं पहले, ये डेफिनेट है। पहले अ बेकर था, पहली बार जिक्र हुआ तो। फार्मर का भी पहली बार जिक्र हुआ तो अ फार्मर लिखा था। दोबारा जब जिक्र होता है वो डेफिनेट आर्टिकल द का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। वन डे, एक दिन क्या हुआ, द बेकर मतलब उस भिखारी ने, उस सॉरी उस बेकर ने, है ना, उस बेकर ने, बेकरी वाले ने डिसाइडेड यानी तय किया। पास्ट फॉर्म में डिसाइडेड, पास्ट इंडेफिनिट tense है ना। क्या तय किया? टू वे, इसको वे पढ़ते हैं। एक और वे होता है डब्ल्यू ए वाई, वे यानी रास्ता, तो ऐसे ही पढ़ना, स्पेलिंग अलग है। W E I G H, weigh, weigh का मतलब होता है तौलना, किसी चीज को नापना, तौलना, ठीक है। किसी वजन को मेजर करते हैं उसको वे बोलते हैं। और इसमें अगर टी लग जाता है तो क्या बन जाता है? वेट बन जाता है, फिर वो नाउन बन जाता है, ये वर्ब है, ठीक है।
तो एक दिन उस बेकर ने तय किया, टू वे मतलब तौलने का फैसला किया। क्या तौलने का फैसला किया? द बटर, उस मक्खन को। हमें पता है किस मक्खन की बात हो रही है, इसलिए द बटर, उस मक्खन को टू सी देखने हेतु, पता करने हेतु, क्या देखने हेतु, इफ कि यदि, कि ही वॉज गेटिंग, कि उसे मिल रहा था, he was getting the right amount मतलब उचित मात्रा, उसे उचित मात्रा मिल रही थी कि नहीं, ये देखने के लिए उसने क्या किया, तय किया कि भैया इस मक्खन को हम क्या करेंगे, तौलेंगे उस बेकर ने। फिर क्या पता चला उसे, विच जो ही वॉजंट, जो उसे नहीं मिल रही थी। पूरा सेंटेंस कैसा होगा, which he was not getting, तो वॉज नॉट को क्या लिख दिया है, वॉज नॉट को कॉन्ट्रैक्टेड करके वॉजंट लिख दिया है, ठीक है ना। विच ही वॉजंट मतलब जो उसे नहीं मिल रही थी। उस बेकर ने तौल के देखा लेकिन मक्खन उसे सही नहीं मिल रहा था, पूरा एक पाउंड मक्खन उसे नहीं मिल रहा था, ठीक है। एंग्री अबाउट दिस, एंग्री यानी नाराज होकर, अबाउट के बारे में, दिस यानी इस मामले के बारे में, यानी इससे नाराज होकर, है ना, इस मैटर से, इस मामले से नाराज होकर के ही टुक, वह ले गया, ठीक है, उसने ले गया उस बेकर ने, वो जो बेकर था उसने ले गया किसको, द फार्मर यानी उस किसान को ले गया। पहले अ फार्मर लिखा था ना, देखो अ फार्मर, उस किसान को ले गया, कहाँ ले गया, टू लगा के लिखेंगे कोर्ट, टू कोर्ट मतलब अदालत। जब भी आप किसी को ले जाते हैं, देखो टेक की पास्ट फॉर्म है, टेक की पास्ट फॉर्म टुक, ले गया, है ना, तो जिस जगह पर ले जाते हैं तो टू लगा के लिखना है, और जिसको ले जा रहे हैं डायरेक्ट लिख दो, सही है। हाँ, जैसे वह मुझे मुंबई ले गया तो मैं कैसे बोलूंगा, ही टुक मी, मुझे ले गया, तो मैं डायरेक्ट लिखूंगा कहाँ ले गया, तो टू लगा के लिखेंगे he took me to Mumbai, ठीक है। इस टाइप से आपको लिखना है। ओके, सेंटेंस का स्ट्रक्चर को ऐसे ही समझना है और अपने मन से भी कुछ सेंटेंस आप बना सकते हैं। जज ने पूछा, ठीक है, आस्क्ड, द जज आस्क्ड, उस जज ने पूछा। आस्क यानी क्या होता है, पूछना, उसी की पास्ट फॉर्म है आस्क्ड, पूछा। किससे पूछा, डायरेक्ट लिखना है आपको, द फार्मर, उस किसान से पूछा। क्या पूछा, if he was using any measure to weigh the butter, if he was using, क्या वो इस्तेमाल कर रहा था, पास्ट कंटिन्यूस tense है, वॉज वर के बाद वर्ब की आईएनजी फॉर्म है, क्या वो इस्तेमाल कर रहा था क्या, एनी मेजर, कोई नाप को इस्तेमाल कर रहा था, टू वे मतलब तौलने हेतु, द बटर यानी उस मक्खन को, वो मक्खन को, ऐसा पूछा गया किसान से, जज ने पूछा। तो क्या हुआ, द फार्मर, उस किसान ने, फार्मर ने क्या किया, रिप्लाइड, जवाब दिया, है ना, R E P L Y reply की पास्ट फॉर्म कैसे बनती, वाई को हटा देते हैं और आई ई डी लगा देते हैं, रिप्लाइड, ठीक है।
आ, उसने जवाब दिया किसान ने, क्या बोला, ऑनर महोदय, I am primitive, I am मैं हूँ, प्रिमिटिव मतलब अनपढ़, मैं अनपढ़ हूँ। आई डोंट हैव मेरे पास नहीं है, क्या नहीं है, अ प्रॉपर मेजर मतलब उचित नाप, मतलब कोई बाट नहीं है पचास ग्राम का सौ ग्राम का या अभी नापने के लिए, तो कोई मेरे पास उचित मेजर नहीं है। बट लेकिन I do have a scale, लेकिन मेरे पास है ना, आई डू हैव मतलब मेरे पास है तो क्या है, अ स्केल मतलब एक तराजू तो है, मेरे पास एक तराजू तो है। तो ये तो वाला जो सेंस आता है ना वो डी से, डू से आया है, डू है ना। अगर वो ऐसा बोलता है but I have a scale मतलब मेरे पास तराजू है, लेकिन मेरे पास तराजू है, है ना, तराजू है ऐसा होता। लेकिन डू का मतलब क्या हुआ, डू का मतलब है मेरे पास तराजू तो है, है ना, मेरे पास मेजर नहीं है, नापने के लिए कोई वो नहीं है, बट लेकिन मेरे पास I do have a scale, मेरे पास तराजू है, है तो या ना वाला सेंस आता है, I do have a scale, ठीक है। तो ये सेंस आता है। क्या बोलता है वो, I don't have a proper measure, मेरे पास उचित नाप तो नहीं है, but I do have a scale, लेकिन मेरे पास तराजू तो है। द जज आस्क्ड, उस जज ने पूछा, क्या पूछा, जो भी पूछा इन्वर्टेड कॉमा के अंदर है। देन uh, तो हाउ डू यू वे, कैसे तुम वे मतलब तौलते हो, हाउ डू यू वे तुम कैसे तौलते हो, द बटर मतलब मक्खन, जो तुमने मक्खन दिया उस बेकरी वाले को, बेकर को, तो भैया तौलते कैसे उस मक्खन को तुम, है ना, तराजू है लेकिन नाप तो नहीं, मेजर तो नहीं है, है ना। तब क्या हुआ, द फार्मर रिप्लाइड, उस किसान ने जवाब दिया, क्या बोला, देखो इन्वर्टेड कॉमा के अंदर वो बात लिखी होगी, देख लेते हैं। हाँ, योर ऑनर मतलब जज साहब, जज साहब, लॉन्ग बिफोर बहुत पहले, the baker started buying, the baker मतलब इस बेकरी वाले ने, इस बेकर ने स्टार्टेड शुरू किया था, बाइंग यानी खरीदना, खरीदना शुरू किया था बहुत पहले। क्या, बटर मतलब मक्खन, फ्रॉम मी मतलब फ्रॉम यानी से कहाँ से, फ्रॉम मी मतलब मुझसे, मेरे पास से, ठीक है। हम्म, मैं मक्खन खरीदना शुरू किया था बहुत पहले से। I have been buying a pound और a pound loaf of bread from him, ठीक है। आई हैव बीन बाइंग, कौन सा tense है यहाँ पर देखो, हैव बीन बाइंग कौन सा है, प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस tense है, मतलब कोई काम चलते आ रहा है, ये वाला सेंस आता है। आई हैव बीन बाइंग, मैं खरीदते आ रहा हूँ, मैं खरीदता आ रहा हूँ, क्या मतलब काफी काफी समय से मैं खरीदते आ रहा हूँ। अ पाउंड लोफ मतलब एक पाउंड का वजन का, लोफ मतलब टुकड़ा, ऑफ मतलब का ब्रेड यानी ब्रेड का एक पाउंड का जो टुकड़ा होता है लोफ, वो मैं खरीदते आ रहा हूँ, फ्रॉम ही मतलब उससे, इस बेकरी वाले से, है ना। किसान क्या बोलता है, फार्मर, लॉन्ग बिफोर बहुत पहले से, the baker started buying butter, इस बेकर ने शुरू किया था खरीदना मक्खन फ्रॉम मी मुझसे, और मैं क्या कर रहा हूँ, I have been buying a pound loaf of bread from him, और मैं क्या खरीदते आ रहा हूँ उसके पास से, ब्रेड खरीद लेता हूँ, एक पाउंड का जो लोफ है, टुकड़ा है, वो खरीदता हूँ, ठीक है। फिर क्या करता है, क्या कह रहा है वो किसान, एवरी डे हर दिन, व्हेन द बेकर ब्रिंग्स, जब ये जो बेकर है, ब्रिंग्स मतलब वो लाता है, क्या लाता है, देखो प्रेजेंट सिंपल tense है, ब्रिंग में एस लग गया ब्रिंग्स, क्योंकि आपका जो फार्मर है बेकर, ये सॉरी ये बेकर है, सिंगुलर नाउन है, सिंगुलर सब्जेक्ट है, सिंगुलर, ठीक है ना, इसलिए वर्ब में एस या ई एस लगता है, ब्रिंग्स, है ना, ओके। एवरी डे हर दिन, व्हेन द बेकर ब्रिंग्स, जब ये बेकर लाता है, क्या लाता है, द ब्रेड, इस ब्रेड लाता है मेरे पास, तो मैं क्या करता हूँ, I put it on the scale, मैं रखता हूँ इसे ऑन द स्केल मतलब तराजू में रख देता हूँ, एंड गिव हिम, और देता हूँ उसे, क्या देता हूँ, द सेम वेट इन बटर, उतना ही वजन, इन बटर मतलब मक्खन के रूप में मैं दे देता हूँ उसे। मैं एक पाउंड ब्रेड लेता हूँ और वही ब्रेड को मैं तराजू पे रख देता हूँ और उतना ही वजन का मक्खन मैं उसको दे देता हूँ, ठीक है, क्योंकि वो भी एक पाउंड ही मक्खन खरीदता है मुझसे, ऐसा वो किसान कहता है। फिर आगे क्या कहता है देखो, फिर वो किसान क्या कहता है, if anyone is to be blamed, यदि किसी को आरोप लगाया जाना है तो इट इज द बेकर, तो ये है ये बेकर, इस बेकर ही है जिसको आरोप लगाया जा सकता है, है ना। If if anyone is to be blamed, अगर किसी को आरोप लगाना ही है, इट इज द बेकर, तो ये बेकर है, इसी की गलती है। ये मुझे क्या देता था, जो लोफ देता था ब्रेड का, वही एक पाउंड से कम का रहता था, उसी को तौल के मैं उसे मक्खन देता था तो मक्खन भी एक पाउंड से कम ही होता था, ठीक है ना। तो ऐसा वो कहता है किसान। तो शिक्षा क्या मिलती, मोरल हमें क्या मिलता है इससे, इन लाइफ मतलब जीवन में, you get what you give, you get तुम्हें मिलता है, व्हाट यू गिव जो तुम देते हो। Don't try to cheat others, don't try कोशिश मत करो, टू चीट ठगने की, बेवकूफ़ बनाने की, अदर्स यानी दूसरों को, दूसरों को ठगने की कोशिश मत करो, ठीक है। कैसी लगी स्टोरी मुझे जरूर बताना। जैसे यहाँ पर if anyone is to be blamed, देखो इज फिर टू फिर बी और ये वर्ब की थर्ड फॉर्म, ये पैसिव वॉइस का स्ट्रक्चर है, कुछ किया जाना है, है ना। जैसे मैं बोलूँ इस कमरे को साफ किया जाना है, तो मैं क्या बोलूँगा, this room is to be cleaned, साफ किया जाना है वाला सेंस आया ना, इसलिए बच्चों को इंग्लिश पढ़ाया जाना है तो मैं कैसे बोलूँगा, स्टूडेंट्स, विद्यार्थियों का ना, students are to be taught, to be taught English, English मतलब बच्चों को इंग्लिश पढ़ाया जाना है, कुछ काम किया जाना है वाला सेंस होता है प्रेजेंट में, तो इज एम आर के साथ टू और फिर बी लगता है और फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म जो काम किया जाना है, ठीक है। तो पैसिव वॉइस का स्ट्रक्चर है ये, समझ में आ गया, ओके ठीक है।
तो कमेंट करके बचाना, बताना मुझे वीडियो आपको कैसी लगी है, ठीक है ना। अगर वीडियो अच्छी लगती तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you very much my dear student.